एक बार फिर से आप लोग को नमस्कार, प्रणाम। ये जो बिहार में आजकल अश्लीलता हटाओ अभियान जो चला रहे हैं, उसका मैं तहे दिल से समर्थन करता हूं, लेकिन इसका समर्थन नहीं करता हूं भैया कि किसी एक गायक को टारगेट कीजिए, किसी एक गायक का एक ही गाना को टारगेट कीजिए जो कि वो गंदा गाया होगा। उस गाना को भी जनता के सामने आप लोग दिखाइए जो कि वो अच्छा गाया है। ऐसा नहीं है कि गायक हर एक गाना को खराब ही गाया है। अगर 500 गाना को अच्छा गाता है तो एक दो खराब तो होता ही है। जिसमें अच्छाई है उसी में बुराई भी है। तो आप लोग अश्लीलता हटाने का जो ये प्रयास कर रहे हो करिए, अच्छा है, हम भी इसके पुरजोर समर्थन कर रहे हैं, लेकिन इस तरह से अश्लीलता भैया हटने वाला नहीं है। हम लोग को उस गंदा गाना को मतलब कि पोस्टर में ही दिख जाता है कि ये गाना गंदा है, उसको खोल कर देखना ही नहीं है। लेकिन कुछ लोग क्या करेंगे कि जान करके गंदा गाना को देखेंगे कैसा है, कैसा दिखता है, और बाद में कहेंगे नहीं हम तो इस, इस गाने को देखे नहीं थे। लेकिन भैया ऐसे में अश्लीलता कभी भी नहीं मिटेगा। सबको एकजुट होकर आना पड़ेगा और सभी को उस अच्छे गाने को व्यूज देना पड़ेगा। अच्छा गाना बनाने में बहुत सारा मेहनत लगता है, लेकिन उसको आप लोग व्यूज तक नहीं देते हैं, इसलिए गायक मजबूरन गंदे गाने को बनाता है और वही गंदा गाना आपको सुनने में मजा आता है। इस पर दो लाइन मेरा है, आप लोग सुनिए और उसके बाद बताइएगा कि क्या हम गलत बोले हैं या सही बोले हैं। कि जब तक सब है मिल के एकरा के विरोध ना करी, जब तक सब है मिल के एकरा के विरोध ना करी, तब कहियो नहीं असर अश्लीलता पर पड़ी, तब कहियो नहीं असर अश्लीलता पर पड़ी। सबके पसंद आबे गंदा गंदा गाना, पूछावा त लोग करथुन सोरह गो बहाना। सबके पसंद आबे गंदा गंदा गाना, पूछावा त लोग करथुन हरे सोरह गो बहाना, पूछावा त लोग करथुन सोरह गो बहाना। कि जब तोहरे नीक लागेला त दोसर का करी, जब तोहरे नीक लागेला त दोसर का करी, एहमे कैसे भैया असर अश्लीलता पर पड़ी, एहमे कैसे भैया असर अश्लीलता पर पड़ी। सब है गाना नइखे गायक गाबेला खराब जी, इतना देखाब तारा काहे तू रोआब जी। सब है गाना नइखे गायक गाबेला खराब जी, इतना देखा बतारा काहे तू रुआब जी, इतना देखा बतारा काहे तू रुआब जी, कि जब फुहर सुने वाला के डिमांड घट जाई, जब फुहर सुने वाला के डिमांड घट जाई, तब अपने असर भैया अश्लीलता पर पड़ी, तब अपने भैया असर अश्लीलता पर पड़ी। गायक लोग भी नइखे चाहल गाबेले उ गाना, जेकरा में पड़े उनकर माई बहिन के ताना। गायक लोग भी नइखे चाहल गाबेले उ गाना, जेकरा में पड़े उनकर माई बहिन के ताना, जेकरा में पड़े उनकर माई बहिन के ताना। जब शुद्ध गाना के व्यूज मिलियन पार में पड़ी, कि जब शुद्ध गाना के व्यूज मिलियन पार में पड़ी, तब अपने भैया असर अश्लीलता पर पड़ी, तब अपने भैया असर अश्लीलता पर पड़ी। जब तक सभे मिल के एकरा के विरोध ना करी, तब कहियो नहीं असर अश्लीलता पर पड़ी, तब कहियो नहीं असर अश्लीलता पर पड़ी। आप लोग कमेंट में बताइएगा कि क्या ये सही बात था, अगर नहीं था तो हमको भी आप बता सकते हैं, क्योंकि हमसे भी गलती हो सकता है, और अगर गलती हुआ होगा तो क्षमा करने की आप कोशिश कीजिएगा। धन्यवाद।